साथियों, हमारे लिए राजनीती और राष्ट्रनीती साथ साथ चलते हैं। हम राष्ट्रनीती से राजनीती को अलग करकर के चलने वाले लोग नहीं हैं। लेकिन ये भी सच्चाई है कि अभी भी देश में दो तरकी राजनीती चल रही है। एक राजनीती है परिवार भक्ति की और दूसरी है राष्ट्र भक्ति की। केंद्रिय स्तर पर अलग लग राज्चों में हमारे यहां कुछ राजनीतिक दल है। जो सिर्फ और सिर्फ अपने अपने परिवार के हीतों के लिए काम करते हैं। परिवार वादी सरकारों में परिवार के सदच्चों का स्थानिय निकाई से लेकर समसत तक में दबदबा रहता है। यह लोग भले ही अलग अलग राज्चों में हो। लेकिन परिवार वाद के तार से जुड़े रहते हैं। एक दुसरे के प्रस्टाचार को डग कर रखते हैं। बीते दसकों में इस वजह से देश का बहुत बड़ा मुक्साम हुआ है। इन परिवार वादी पार्टियों ने देश के युवाओं को भी कभी आगे नहीं बढ़ने दिया। उनके साथ हमेशा विश्वास गात किया है। और आज हमें गर्व होना चाहिए कि आज भाजपाही इकलोती पार्टी है। जो इस चुनोती से देश को सजग कर रही है। सतर कर रही है। पहली बार भाजपाने ही इसके खिलाब बोलना शुरू किया। और इसे चुनावी मुद्दा भी बनाया। मुझे इस बात का संतोस है कि देश के लोग, देश के युवा, अब दीरे दीरे ये समझने लगे हैं, कि किस तरह परिवारवादी पार्टियां लोग कंत्र की सबसे बड़ी दुश्मन है। साथियों, लोग कंत्र के साथ खिलवार करने वाली के पार्टियां, सम्विधान और सम्विधानिक ववस्ताओं को भी कुछ नहीं समझती है। ऐसी पार्टियों से आज भी हमारे कार्टा अन्याय, अत्याचार और हिंसा के खिलाप लोग कंत्रिक मुल्यों के साथ लड़ रहे हैं। इन में से कई कार्टाओं को अपना बलिदान तक देना पड़ा है। हम सब हमारे इन कार्टाओं के परिवारों की पिड़ा में शामील है। मैं सभी कार्टाओं को विश्वात दिलाता हूँ कि भाजपां ऐसे राज्यों में लोग तांत्रिक मुल्यों की फिर से स्थापना करने के लिए निरंतर संगर्ष करती रहेगी। और यह महा संगर्ष यह महा यगना तब तक चलेगा जब तक लोग तंत्र विरोदी ताकतों को हम परास्त नहीं कर देते हैं।